भारत अपनी आज़ादी की पचहत्तरवीं सालगिरह को आज़ादी का अमृत महोत्सव के रूप में मना रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लाल किले की प्राचीन से तिरंगा फहराकर देश को संबोधित किया। तो हर गांव, गली, नुक्कड़, चौराहे पर हिंदुस्तानी घर घर तिरंगा फहराते दिखाई पड़े। आज़ादी की सालगिरह पर ऐसी ही एक जश्न की तस्वीर दिखाई पड़ी। दिल्ली के उस कोने से जिनकी ज़मीन तो हिंदुस्तान की है, लेकिन यहाँ रहने वाले कुछ परिवारों की कागजी पहचान कभी पाकिस्तान से जुड़ी हुई थी या पाकिस्तान छोड़कर हिंदुस्तान आए शरणार्थी हिंदू हैं। आज इनके कैंप में भी आज़ादी का जश्न मनाया जा रहा है। भारत माता, हिंदुस्तान जिंदाबाद और वंदे मातरम का जय घोष यहाँ हर जुबान पर है। बच्चे सज धज कर तैयार हुए, क्योंकि तिरंगे को सलामी देने के साथ साथ गाजे बाजे पर आज़ादी का जश्न मनाया गया। अपनी मुस्कुराहट सामने रखते हुए छोटी बच्ची ने कहा, हम गाएंगे, नाचेंगे और आज़ादी का पर्व मनाएंगे। जिस उम्र में बच्चे माँ बाप का नाम लेना सीखते हैं, उस उम्र में ही उन्हें सरहद पार करके एक मुल्क छोड़कर दूसरे मुल्क में ठिकाना खोजना पड़ा। इन बच्चों को बिल्कुल भी एहसास नहीं था कि उनके माता पिता को एक मुल्क छोड़कर अनजान भविष्य लेकर किसी और दूसरे देश जाना पड़ेगा। पाकिस्तान के सिंध प्रांत में रहने वाले सुखानंद शरणार्थी हिंदुओं में से एक हैं, जो 2013 में धार्मिक वीज़ा लेकर हिंदुस्तान आए थे और यहीं रहना चाहते थे। सुखानंद कहते हैं कि पाकिस्तान में हिंदुओं का जीना मुश्किल है। उन्हें पूजा प्रार्थना करने की आज़ादी नहीं थी, जीने की आज़ादी भी नहीं थी और वह अब हिंदुस्तान आए हैं तो यहीं रहना चाहते हैं। साल दर साल भारत सरकार उन्हें वीज़ा देती है, लेकिन सुखानंद कहते हैं कि आप उन्हें इस देश की नागरिकता चाहिए और हर हिंदुस्तानी उन्हें नहीं भी अपनाएगा तो वह इसी मिट्टी में मर जाएंगे, लेकिन वापस पाकिस्तान नहीं जाएंगे। ब्यूरो रिपोर्ट, Delhi Samachar.